Welcome back friends, this is Deepak Dhyani. Pattern की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम पैटर्न नंबर 11 सीखने वाले हैं। पिछले वाले पैटर्न से इसमें काफ़ी सिमिलरिटी है और काफ़ी अलग भी है, तो स्टार्ट करते हैं। गाइज अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सिमिलरिटी क्या है, एक तो इसका जो डायग्राम है बिल्कुल सेम है प्रीवियस से। यहाँ पर पांच एलिमेंट थे और यहाँ पर चार थे, वहाँ भी यहाँ तीन थे, यहाँ पर दो थे और यहाँ पर एक था। तो मैं कह सकता हूँ मैं इसको फिफ्थ रो मानूंगा, इसको फोर्थ, इसको थर्ड, इसको सेकंड और इसको वन। अब इसमें अलग क्या है? अलग ये है, ये जो स्टार्ट हो रहा है हमेशा फिफ्टीन से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये अलग है। वहाँ पर क्या था, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven इस टाइप का था। तो ये स्टार्ट जो हो रहा है हमेशा पंद्रह से स्टार्ट हो रहा है। तो ये चीज़ हमने यहाँ पर सीखनी है। अगर आपने पिछला वाला पैटर्न देखा है तो आप इसे इजीली समझ सकते हैं और अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। मैं क्या करूँगा, इसको पहली वाली रो को फिफ्थ रो मानूंगा। तो क्या करूँगा, फॉर I equal to five से आई ग्रेटर और इक्वल टू वन और आई माइनस माइनस, क्योंकि पाँच से लेके एक तक आना है तो मुझे क्या करना होगा, डिक्रीज करना होगा। एंड मैं यहाँ पर लिखता हूँ for J equal to one से J less than equal to I, मतलब जे एक से लेके कहाँ तक चले, जितनी रो की संख्या है, क्योंकि पहली बार मैंने इसको फिफ्थ रो माना है तो पाँच तक चले, और जे प्लस प्लस। यहाँ पर मेन जो आपका सवाल है और जो यहाँ पर मेन पॉइंट है कि मैं यहाँ पर प्रिंट क्या कर रहा हूँ। देखिए मैं यहाँ पर प्रिंट लिखता हूँ, एन ले लेता हूँ पंद्रह, क्योंकि हमेशा एन फिफ्टीन से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको टॉप में लिख देता हूँ तो कुछ अलग पैटर्न आ जाएगा और यहाँ लिखूंगा तो कुछ अलग आएगा। यहाँ पर लिखने से क्या होगा, जब आपकी रो चेंज होगी तो हमेशा आपका एन फिफ्टीन से होके आएगा। तो ये यहाँ पर तब लिख दिया है मैंने, तो एन कर दिया है और यहाँ पर आपको एन को करना होगा decrease N minus one and C out endl for new line, then ये क्लोज होगा आउटर। देखिए कैसे काम करेगा। आई की वैल्यू सबसे पहले पाँच हुई, फाइव ग्रेटर और इक्वल टू वन है, कंडीशन इज ट्रू, एन की वैल्यू है फिफ्टीन, ध्यान रखना है। जे एक से लेके कहाँ तक चलेगा, पाँच तक चलेगा, क्योंकि आई फाइव हो गया है। तो सबसे पहले सी आउट एन होगा, एन मतलब फिफ्टीन, फिर एन की वैल्यू एक डिक्रीज होगी, एन हो जाएगा फोर्टीन, जे की वैल्यू टू होगी, two less than equal to five, condition is true, तो आपका सी आउट एन फोर्टीन हो जाएगा। अब एन की वैल्यू फिर से एक कम हो गई, चौदह में से एक कम हुआ तेरह हुआ, जे की वैल्यू तीन हुई, three less than equal to five, condition is true, तो सी आउट एन थर्टीन हो गया है।
फिर एक कम होगा एन, तेरह में से एक कम हुआ बारह, जे की वैल्यू चार हुई, चार लेस देन इक्वल टू पाँच, कंडीशन ट्रू, तो आपका सी आउट एन ट्वेल्व हो गया है। फिर एन एक और कम होगा, ट्वेल्व में से वन माइनस हुआ तो आप गया है आपका इलेवन। अब यहाँ पर क्या होगा, जे की वैल्यू फाइव होगी, five less than equal to five, condition is true, C out N, N क्या हो जाएगा इलेवन। अब यहाँ पर क्या होगा, आपके एन की वैल्यू टेन हो गई है, ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पर जो बात है यहाँ पर है इंटरेस्टिंग। अब जे की वैल्यू जब सिक्स होगी, कंडीशन आपकी हो जाएगी फॉल्स और आपका लूप कर जाएगा एग्जिट, बाहर आ जाएगा। अब आई की वैल्यू एक डिक्रीज हुई, आई की वैल्यू हो जाएगी चार, फोर ग्रेटर और equal to one, condition is true. तो यहाँ पर जो आपकी एन की वैल्यू लास्ट टाइम टेन थी वो फिर से कितने से स्टार्ट हो रही है, एन इक्वल टू फिफ्टीन से। इसी बात के यहाँ पर नंबर है, अगर मैं इसको टॉप में यहाँ लिख देता एन इक्वल टू फिफ्टीन तो बात गड़बड़ हो जाती। तो मुझे फिर से कितने से स्टार्ट करना था, पंद्रह से। तो जब आपकी रो चेंज हो रही है तो मैंने एन इसके अंदर लिख दिया है, रो के अंदर, तो हमेशा आपका एन फिफ्टीन से होके जाएगा। तो अब आपका चार बार चलेगा ये, एक से लेके चार तक, तो सबसे पहले आपका पंद्रह आएगा, फिर चौदह, फिर तेरह और फिर बारह, तो ऐसे ऐसे चलता रहेगा। तो आइए प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं, D V C plus plus में इम्प्लीमेंट करके देखते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ फॉर आई इक्वल टू फाइव से आई ग्रेटर और equal to one, I minus minus, for J equal to one से J less than equal to I and J plus plus, C out क्या लिखेंगे, मैं ऐसा करता हूँ एन मैंने डिक्लेयर किया हुआ है, एन इक्वल टू फिफ्टीन यहाँ पर दे देता हूँ और सी आउट एन इधर लिख देते हैं और एन को डिक्रीज कर देते हैं, N equal to N minus one के सीक्वेंस में कम हो रहा है और इसके बाहर हम लिख देते हैं C out end L for new line. Save करते हैं और रन करके देखते हैं। गाइस ये रहा आपका पैटर्न, ये देखिए फिफ्टीन, फोर्टीन, थर्टीन, ट्वेल्व, इलेवन, फिर पंद्रह, चौदह, तेरह, बारह, तो आपका पैटर्न बिल्कुल सही आ रहा है।